चेतावनी, इस वीडियो में हिंसा की विचलित करने वाली जानकारियां हैं, दर्शकों से विवेक अपेक्षित है। Nithari kand, ये नाम आपने सुना है। Noida से बहुत सारे बच्चे और बड़ी लड़कियां लापता हो गईं, फिर धीरे-धीरे एक नाले से लाशें मिलने लगी। लाशों को काटने, पकाकर खाने के किस्से सुनाई देने लगे और surendra koli, moninder singh pandher को दोषी बनाया गया। मौत की सजा हुई और आज इसी केस में Allahabad High Court ने दोनों दोषियों को सजा से बरी कर दिया। आज इसी केस पर बात करेंगे, इसकी तमाम पेचीदगियों पर बात करेंगे, उन लोगों का रुख करेंगे जो इस केस से सीधे तौर पर जुड़े रहे हैं और एक सवाल छोड़कर जाएंगे, Noida के बच्चों की हत्या आखिर किसने की? नमस्ते, मेरा नाम है निखिल और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Sho. आज यानी 16 October को Allahabad High Court ने nithari hatyakand के मुख्य आरोपी surendra koli और moninder singh pandher की फांसी की सजा रद्द कर दी। बता दें कि रेप और मर्डर के इन आरोपियों को फांसी की सजा गाजियाबाद की स्पेशल CBI कोर्ट ने साल 2017 में सुनाई थी। फिर इस मामले को हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया। हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी हुई सितंबर 2023 में और फैसला सुरक्षित रख लिया गया। जस्टिस अश्विनी कुमार मिश्रा और जस्टिस सैयद आफ्ताब हुसैन रिजवी की बेंच ने बरी करते हुए कहा कि दोनों के खिलाफ पर्याप्त सबूत नहीं मिले, लिहाजा उन्हें बरी किया जाता है। बता दें कि इस बुलेटिन की तैयारी करते हुए कोर्ट का पूरा जजमेंट हमारे सामने नहीं आ सका है। इस मौके पर पंढेर की वकील मनीषा भंडारी ने प्रेस से बात की, सुनिए उन्होंने क्या कहा।
moninder singh pandher के खिलाफ आज जो जजमेंट पे लगे थे वो दो मुकदमे थे, बाकी चार मुकदमे में वो ऑलरेडी बरी हो चुके हैं। इन दो में सेशंस कोर्ट ने उन्हें फांसी की सजा सुनाई थी, जिसको आज honourable high court of Allahabad ने बरी किया है और जजमेंट को रिवर्स किया है। तो पंढेर साहब अब आजाद हैं। एक को, एक में फांसी हुई थी जिसको, अ, ऑनरेबल हाई कोर्ट ने बरी किया था, मतलब रिवर्स किया था, पहले। हाँ, पहले ही किया, 2010 में आ गया था ये जजमेंट। उसके बाद तीन मुकदमे और थे, अ, उन तीनों में सेशंस कोर्ट ने बरी किया। दो जो अभी पेंडिंग थे जिनमें फांसी थी वो रिवर्स हुए हैं और दोनों में, अ, बरी कर दिया गया है।
कोली अभी गाजियाबाद की डासना जेल में बंद है और पंढेर बंद है Noida सेंट्रल जेल में। और वकील ने कह ही दिया कि आरोपी जल्द बाहर आएंगे। ऐसे में दो सवाल उठते हैं, अगर moninder singh pandher और surendra koli दोषी हैं तो दोनों बरी कैसे हुए? अगर दोनों निर्दोष हैं तो लगभग 3 दर्जन बच्चों और बड़ों की हत्या किसने की? उनका रेप किसने किया? उनकी लाशों के टुकड़े किसने किए? ठिकाने किसने लगाए? इन सवालों के जवाब जानने के लिए ये पूरा केस हमको समझना पड़ेगा और केस की कहानी हम उन खबरों, उन विशेषज्ञों और उन पत्रकारों के माध्यम से सुना रहे हैं जिन्होंने इस केस की परतें खोल दी थी। चूंकि अब आरोपी दोषमुक्त हैं तो बहुत कुछ दावे की शक्ल में देखा जाएगा, कहा जाएगा। अब चलते हैं साल 2005 में। गौतम बुद्ध नगर उर्फ Noida के सेक्टर 31 में एक गांव है निठारी। इस साल इस गांव में बच्चे गायब होने लगे। खबरों में बच्चों की संख्या 2 से 3 दर्जन आई। सबसे पहले लोगों में अफवाह उड़ी गांव में पड़ने वाली पानी की टंकी पर भूत रहता है, वही बच्चों को उठा रहा है, इस तरह की बातें होने लगी। माँ बाप ने बच्चों को पानी टंकी के पास जाना भेजना बंद कर दिया, लेकिन बच्चों को उठाने वाला ये भूत पानी की टंकी पर नहीं रहता था। उसका पता एक कोठी के आसपास कहीं था। कोठी का पता डी फाइव। कोठी के मालिक का नाम moninder singh pandher, जेसीबी मशीनों की खरीद फरोख्त करने वाला व्यापारी था वो। उसने साल 2000 में एक कोठी खरीदी, लेकिन निठारी के लोगों को इस कोठी के बारे में खास पता नहीं था। उन्हें तो बस ये पता था कि यहाँ मालिक पंढेर अपने नौकर surendra koli के साथ रहता है, अपना जीवन जीता है। बात तब खुली जब इस कोठी में एक दिन एक लड़की आई। लड़की का नाम पायल, उम्र 26 साल। वो 7 मई 2006 के दिन अपने पापा नंदलाल को बताकर निकली कि वो पंढेर की कोठी पर जा रही है। वो रिक्शे से आई, रिक्शा डी फाइव के सामने रुका। पायल ने रिक्शे वाले से कहा कि वेट करो, अभी अंदर से आकर पैसा देगी। पायल अंदर गई। लंबा समय बीत गया, लड़की बाहर नहीं आई। भाड़े का वेट कर रहे रिक्शे वाले ने कोठी के बाहर लगा लोहे का बड़ा सा गेट खटखटाया भी। अंदर से नौकर surendra koli निकला और पायल के बारे में पूछने पर surendra koli ने कहा कि वो तो बहुत देर पहले चली गई। रिक्शे वाले को शक हुआ क्योंकि वो तो लगातार कोठी के गेट पर ही राह देख रहा था। उसने कोली से बात बताई तो वो माना नहीं। रिक्शे वाले को झिड़क दिया उसने और रिक्शा वाला भाड़ा लेने के लिए पायल के घर पहुंचा। वहां भी वो पायल को पाता नहीं है, लेकिन पापा नंदलाल थे। रिक्शे वाले ने उन्हें सब कुछ बता दिया वहां कि क्या हुआ। नंदलाल ने पायल की खोज शुरू की, वो मिली नहीं। उन्होंने पास के थाने में रिपोर्ट लिखवाने की सोची और पुलिस ने झिड़काकर वहां से उन्हें भगा दिया। आखिर में वो जून 2006 में Noida के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक पीयूष मोरडिया के ऑफिस गए। गुहार लगाई कि उनकी बेटी की रिपोर्ट लिखी जाए। पायल के नाम की मिसिंग पर्सन रिपोर्ट तब जाकर लिखी गई और पायल की विधिवत खोज शुरू हुई। कुछ महीनों तक बात खुली नहीं। बात अब सामने आई जब दिसंबर 2006 में पायल का खोया हुआ नोकिया 1100 हैंडसेट एक्टिव हुआ। इसका सिम बदल दिया गया था, लेकिन फोन कंपनियों ने इस हैंडसेट से जुड़ा 15 अंकों वाला आईएमईआई नंबर ट्रेस कर लिया। फोन महाराष्ट्र में एक्टिव हुआ था। फोन कंपनियों ने तुरंत Noida पुलिस को सूचित किया। पुलिस ने फोन रखने वाले से बात की और उसने पुलिस को बताया कि उससे किसी ने यह फोन बेचा था। फोन बेचने वाले का नाम और पता चला surendra koli। कोली को खोजा गया लेकिन वो Noida में मिला नहीं। उत्तराखंड के अल्मोड़ा में मौजूद अपने घर में था। पुलिस ने उससे पूछताछ के लिए बुलाया। कोली ने पहले कोई भी जानकारी होने से इनकार किया। फिर दबाव देने पर उसने बताया कि उसने पायल की हत्या कर दी और हत्या के बाद उसकी लाश के टुकड़े कर दिए। लाश के टुकड़ों को पंढेर की कोठी डी फाइव से सटकर बहने वाले एक नाले में फेंक दिया गया। पुलिस को लगा कि उन्होंने पायल का केस सॉल्व कर लिया, लेकिन अभी उनके होश उड़ने बाकी थे। पुलिस ने नाले में खोजबीन शुरू की तो नाले में से कुछ कपड़े और जूते बरामद हुए। इंसानों की लाशों के सड़े गले हिस्से, कंकाल और खोपड़ियां बरामद होने लगी। लाशों के कुछ हिस्से जले थे, कुछ बोरों में रखकर फेंके गए थे। पुलिस की टीम ने नाले से निकालकर पंढेर की कोठी के अंदर जांच शुरू कर दी।
कोठी के अंदर से भी बच्चों के कपड़े, स्कूल बैग्स और जूते बरामद होने लगे। सुरेंद्र से एक बार और पूछताछ की गई इसके बाद और उस surendra koli ने कहा कि उसने और उसके मालिक पंढेर ने मिलकर इनमें से बहुत सारे बच्चों का रेप किया। उसने कहा कि वो दिन भर कोठी के गेट पर टॉफी और चॉकलेट लेकर खड़ा रहता था। स्कूल से आने जाने वाले बच्चों को लालच देकर कोठी के अंदर बुलाया जाता या आसपास काम करने वाली महिलाओं को काम देने के बहाने अंदर बुलाया जाता। जब ये लोग कोठी के अंदर आ जाते तो कोली उन्हें ओवर पार करके पंढेर को सौंप देता। पंढेर इनका बलात्कार करता, फिर उन्हें surendra koli को सौंप देता। कोली भी इनका रेप करता, फिर गला दबाकर मार डालता। लाशों को कोठी की पहली मंजिल के बाथरूम में लेकर जाता, बाथरूम का नल खोलकर लाशों के टुकड़े करता, पानी अपने साथ खून को नाली में बहा ले जाता और लाशों के टुकड़े नाले में फेंक दिए जाते। कोली का यह बयान पुलिस के होश उड़ाने के लिए काफी था। 29 दिसंबर 2006 Noida पुलिस ने कोली और पंढेर को अरेस्ट किया इस रोज। इस मौके पर सुनते हैं उन पत्रकारों को जिन्होंने इस मामले को तब काफी नजदीक से कवर किया था।
दिसंबर 2006 और जनवरी 2007 की बात है जब आ, आ, लग रहा था कि सारे देश में एक ही खबर है और वो है निठारी। वहाँ से लगा हुआ जो सेक्टर 31 है Noida का, वहाँ उन दिनों आ, देश और दुनिया के तमाम प्रचार माध्यमों के जो रिपोर्टर्स हैं उनका जमावड़ा लगा हुआ था, क्योंकि ये बहुत ही एक तरह से दिल को तार-तार कर देने वाली घटना थी जिसमें दो दर्जन से ज्यादा बच्चे बच्चियों, माइनर बच्चे बच्चियों को कथित तौर पर किडनैप करके मारा गया था, उनके कंकाल मिले थे। तो और उस समय की ये ऑफ कोर्स जिस तरह की ये घटना थी उससे वहाँ पर मीडिया का जमावड़ा लगना बड़ा लाजमी था। आ, तो रिपोर्टर्स के लिए उस समय आप सही कह रहे हैं, ये बहुत बड़ा इवेंट था और उसमें बहुत कुछ सबको सीखने को मिला था कि हमारा प्रशासन और पुलिस कैसे ग्राउंड पर काम करता है।
ये 2004 से सिलसिला शुरू हुआ था निठारी के उस गांव के बच्चियों के गायब होने की। क्योंकि ये बस्ती जो है एक शहर के बीचों बीच, कोठियों के बीच में है, बहुत सारे गरीब परिवार रहते हैं। तो Noida चौकी एक हुआ करती थी और वहाँ पे बहुत सारे माँ बाप 2004 से कंप्लेंट दर्ज करा रहे थे कि हमारी बच्ची गायब है। और जितनी भी बच्चियाँ गायब थी, 6 साल से लेके 8, 10, 12 साल, एक आध दो 14 साल के थे। लेकिन निठारी पुलिस को लगा कि ये कहीं चले गए, आ जाएंगे कहीं, ये मतलब कि छोटी बच्चियाँ थी, उस वक्त सोचना चाहिए। तो निठारी पुलिस ने कभी इसको सीरियसली लिया नहीं। वो तो 2006 में इत्तेफाक की बात है, तब देश में उस वक्त मीडिया में सुर्खियाँ थी, सद्दाम हुसैन की फांसी शायद उसी दिन हुई थी, दिसंबर 29, 2006। और तभी सफाई कर्मचारी, चूँकि उस कॉलोनी में पानी की सफाई हो, कुछ गड़बड़ हो गया था और नाले में बहुत सारी चीज़ें जम थी, जमी हुई थी। तो जब सफाई होने लगी तो उस नाले के पीछे बहुत सारे काले पॉलीथिन मिले। जब उन पॉलीथिन को बाहर निकाला गया तो उसमें इंसानी हड्डियाँ और कंकाल के टुकड़े थे।
जब ये निकला तब उसके बाद हड़कंप मच गया। थोड़ी देर के बाद फिर मीडिया में भी खबरें आई। हम लोग जब वहाँ पहुँचे तो नाले से एक नाला बड़ा गंदा सा था, काले काले कीचड़, और उसमें काला पॉलीथीन और उसमें से जो बाहर आ रहा है, तो पहले तो यही समझ में लगा कि शायद ये जानवरों की हड्डियाँ यहाँ कुछ होंगी, मतलब दूर दूर तक ये नहीं था कि मिसिंग बच्चे हैं और उनके ये टुकड़े हो सकते हैं। लेकिन जब एक एक करके निकलना शुरू हुआ और ये कंफर्म हो गया कि ये इंसानी कंकाल है, फिर तो हंगामा मच गया। और वो जो 2004 से मिसिंग बच्चे थे, फिर उसके साथ सारी कड़ियाँ जुड़ती गई।
लेकिन इस मामले को संभाल रही यूपी पुलिस पर सवाल उठने लगे। मामला खुलते ही निठारी के बहुत सारे बाशिंदों ने यह कहना शुरू किया कि वो समय-समय पर अपने बच्चों के खोने की रिपोर्ट लेकर पुलिस के पास गए थे, लेकिन पुलिस ने उनकी बात ही नहीं सुनी। बहुत सारी लापरवाही की खबरें सामने आई, जैसे साल 2005 में जब डॉली हालदार पुलिस के पास अपनी 14 साल की बेटी रिम्पा हालदार की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखाने गई थी, तो पुलिस ने कहा कि वो किसी के साथ भाग गई है, रिपोर्ट लिखवाने की कोई ज़रूरत नहीं। बाद में केस की जांच के दौरान पता चला कि रिम्पा हालदार इस केस की एक विक्टिम थी और उन्हें भी मार काट दिया गया था। परिजन पुलिस से गुस्सा थे, उन्होंने पुलिस पर पत्थर चलाए, क्राइम सीन पर भी पथराव किया और तोड़फोड़ की। सुनिए Shams Tahir Khan को, जो उस वक्त पुलिस की कार्रवाई के बारे में बात बता रहे हैं।
देखिए, अगर 2004 से सारे माँ बाप ये शिकायत कर रहे हैं कि उनके बच्चे गायब हो रहे हैं, यहाँ तक बता रहे हैं कि हमारे बच्चे जाते हैं दोपहर को खेलने और ये एक डी फाइव कोटी है, क्योंकि बहुत सारे विटनेस थे, उन्होंने बताया कि डी फाइव तक देखा, उसके बाद वो बच्चे गायब, तो समझ में नहीं आया। तब भी Noida पुलिस ने एक बार भी कोशिश नहीं की कि जाकर वो निठारी में तफ्तीश करे, इन्वेस्टिगेट करे या डी फाइव के लोगों से पूछे। और यही वजह है कि जब ये कंकाल मिले दो साल के बाद तो लोगों का गुस्सा था, और उनका गुस्सा जायज़ था, इसलिए कि अगर 2004 में ही पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन सही ढंग से करती, सीरियसली लेती इस केस को, तो बहुत सारे बच्चों की जान बच सकती थी। लेकिन Noida पुलिस, खासतौर पर Noida जो चौकी थी, उन्होंने इसको बहुत लाइटली लिया। उसकी एक वजह यह भी है कि जो पंढेर, जिस जो इस कोठी का मालिक, उसके साथ उस Noida के पुलिस स्टेशन के लोगों के साथ बड़ी अच्छी दोस्ती थी। जब वो रात को अय्याशी करता, शराब पीता, तो वो पुलिस वाले भी उसके पास आते और वहाँ पार्टी करते। तो जब ऐसे रिश्ते हों तो फिर कहाँ पुलिस वाले भी अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। और यही वजह है कि जब ये केस खुला, जब एक एक करके बच्चे कंकाल की शक्ल में बाहर निकलने लगे तो उनका गुस्सा फूट पड़ा। उसके बाद तो पूरे निठारी में ही एक तरह से लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत बिगड़ गई थी। पुलिस टीम पर पथराव होने लगा, फिर लखनऊ तक बात पहुंची, फिर बाकी आला पुलिस अफसर तमाम मौके पर पहुंचे। हालांकि कुछ दिन के बाद ये पूरा मामला ही CBI को सौंप दिया गया। तो शुरू से था, मैं यही कहता हूँ कि इसके लिए पुलिस छोड़िए, अगर थोड़ी सी भी मतलब दिमाग लगा लेते कि बहुत सारे ऐसे विटनेस थे, एफआईआर की कॉपियां बाद में एक एक कर जब छन के सामने आई तो जितने भी पेरेंट्स थे जिनके बच्चे गायब हो रहे थे, उस एफआईआर में कॉमन बात थी, वो ये थी कि जब वो माँ बाप लिखाते कि अच्छा जी कहाँ से गायब हुए बच्चे, कब गायब हुए, तो बड़ा टाइमिंग और वो एक सेम था, दोपहर को।
दोपहर एक बजे से लेकर चार बजे के बीच। अच्छा, आखिरी बार कहाँ पे देखा गया? तो जी बस यही डी फाइव जो कोठी है इसी के आसपास। तो जब इतने सारे लोग एक साथ डी फाइव का नाम ले रहे हैं तो एक बार तो ये फ़र्ज़ बनता है पुलिस का कि डी फाइव में जाकर देखे, क्योंकि वहाँ कोई फैमिली नहीं रह रही है और ज़्यादातर सिर्फ एक शख्स रहता है, surendra koli, क्योंकि moninder singh pandher भी बाहर बाहर रहता, जब भी वो आता सिर्फ एक दो रात के लिए रुकता। लेकिन अगर पुलिस ने इतने सारे मतलब कॉमन फैक्टर को देखते हुए कि डी फाइव बार बार नाम आ रहा है, इवन जो एक इकलौती इस पूरे केस में जो बालिग लड़की थी उसके भी ये केस तब खुला जब उसको एक रिक्शे वाले ने वहाँ छोड़ा और वो जब घर नहीं पहुँची तो फिर उसके पिता तक ये बात पहुँची, तब उसने रिक्शे वाले ने कहा कि मैंने तो डी फाइव के बाहर छोड़ा था। तो इतने सारे बच्चों की गुमशुदगी उनकी रिपोर्ट में कि डी फाइव के पास से गायब हुई। फिर वो लड़की जो बालिग थी इकलौती, रिक्शे वाला चश्मदीद, उसने कहा मैंने तो छोड़ा, बल्कि छोड़ा नहीं, वो डी फाइव के अंदर गई, मुझे पैसे नहीं दिया, तो मैं पैसे के लिए खड़ा रहा बहुत देर तक, जब वो बाहर नहीं आई तो मैंने कहा हटाओ कोई बात नहीं, पैसे चले गए, तब वो चला गया। तो जब इसके बाद ये सारी चीज़ें फिर सामने आई। लेकिन वही है कि Noida पुलिस ने अगर 2004 से इस मामले की जांच ईमानदारी से की होती तो बहुत सारे बच्चों की जान बचाई जा सकती थी।
अब बारी थी CBI की। मुलायम सिंह यादव की सरकार पर प्रेशर था कि वो जांच CBI को सौंप दे। उन्होंने एसएसपी समेत 6 पुलिस अधिकारियों को सस्पेंड किया, लेकिन जनता मान नहीं रही थी। लिहाजा 11 जनवरी 2007 को इस मामले को CBI ने टेक ओवर किया। CBI ने जांच शुरू की। फोरेंसिक विशेषज्ञों और अधिकारियों की टीम पंढेर की कोठी में दाखिल हुई। इस टीम के साथ काम करने वाले डॉक्टर टी डी डोगरा जब क्राइम सीन पर पहुंचे तो उन्होंने क्या देखा, आप उन्हीं से सुनिए।
हमने पूरे उसका इंस्पेक्शन किया, मतलब पूरे घर का, और फिर वहीं से डाउट हुआ हमको, क्योंकि वो घर का जो दरवाजा था उसके सामने जो कवरिंग थी नाले के ऊपर, तो वहीं एक छोटा सा मतलब गैप सा था, तो वहीं से थोड़ा आइडिया आया कि शायद हो सकता है कि अगर, क्योंकि तब तक कुछ बोन्स मिली थी उसके बैकयार्ड से, तो अब इतनी सी जो मिली थी वो तो बहुत कम थी, तो इतनी तो नहीं, कुछ ज़्यादा मटेरियल होगा, ज़्यादा बॉडी पार्ट्स और टिश्यूज वगैरह होने चाहिए, तो इसलिए हमने सोचा कि शायद इसमें वो डालता होगा, और वो फिर जाकर के तो डाल तो कहाँ गए, तो फिर हमने आइडिया लगाया कि ये संप जो है जहाँ पे होता है, संप क्या होता है कि जो नालियों का जाल होता है उसमें बीच बीच में फ्लो के बीच में एक खड्डा किया होता है बहुत गहरा, और जिसमें जो भी हैवी चीज है वो उसमें सेटल हो जाती है, क्योंकि अगर वो सेटल नहीं होगी नीचे तो नाले को ब्लॉक कर देगी, ड्रेन को ब्लॉक कर देगी, तो इसलिए जगह जगह पे वो संप बने होते हैं। तो संप जो है अक्सर इंजीनियर्स को ही मालूम होते हैं, तो उनको बुलाया गया इंजीनियर्स को, और उन्होंने बताया कि नक्शा वक्शा ला के बताया कि सर इसका संप यहाँ पे है। तो हमने कहा कि हम इसको इवैक्यूएट करना चाहेंगे क्योंकि इसमें हमें मिलेंगी बोन्स, कुछ बोन्स तो उस कोर्स में मिल गई थी, नाले के कोर्स के अंदर मिल गई थी, ढूंढते गए हम सब जगह, तो वो जो वहां मिल गई वो तो ठीक है, लेकिन बाकी की बोन्स के लिए उस संप को खाली करवाया गया।
तीन चार दिन लगे उसमें, और जो भी मटेरियल उसमें निकला वो हाथों से उसको देख देख करके हमने काफ़ी सारी बोन, अब नंबर तो मेरे को याद नहीं है, पर बारह तेरह सौ बोन्स जो है, अब शायद इससे ज़्यादा हो, तो काफ़ी बोन्स हमें इकट्ठी हो गई, प्लस सॉफ्ट टिश्यू भी काफ़ी मिले, और उससे हमें उसके डायसेक्टिंग पैटर्न का भी पता चला। फिर ये सारा सामान वहाँ से लेकर के हम लोग एम्स आ गए।
क्राइम सीन से बच्चों की कई नग्न तस्वीरें मिली, लैपटॉप से पोर्नोग्राफिक मटेरियल मिला, लेकिन इनमें से ये साबित नहीं हो रहा था कि इन दोनों ने कोई कुकर्म किया है। सबूत का जुटाना जारी रहा और दूसरे छोर पर कोली पंढेर से पूछताछ भी चली। CBI से पूछताछ में पंढेर ने कहा, मैंने बच्चों के साथ सेक्स नहीं किया। पंढेर के बारे में ये भी खबरें चली कि वो बच्चों के साथ ओरल सेक्स करता था या फिर उन्हें कोली को सौंप देता था, लेकिन इसकी कभी पुष्टि नहीं हो पाई। बता दें कि पंढेर अपनी कोठी में कोली के साथ रहता था। उसकी पत्नी और उसका बेटा चंडीगढ़ रहते थे। उसने पूछताछ में बताया कि वो सेक्स एडिक्ट था, लेकिन पत्नी साथ में नहीं रहती थी तो वो अपनी कोठी पर सेक्स वर्कर्स को बुलाया करता था, पैसे देकर सेक्स करता था। उसने इस केस की एक विक्टिम पायल के बारे में भी यही कहा कि वो सेक्स वर्कर थी। यानी पंढेर ये कह रहा था कि वो सेक्स एडिक्ट है, वो वैश्यावृत्ति में शामिल है, लेकिन वो ये नहीं कह रहा था कि वो रेप करता था। उसने कोली के उन आरोपों को झुटला दिया था जिसमें उसने कहा था कि पंढेर रेप के बाद औरतों को कोली को सौंप देता था। अब सवाल उठता है कि कोली ने CBI पूछताछ में क्या कहा था। कोली ने चौंकाने वाले दावे किए, कहा कि उसने जिंदा लोगों का ही नहीं लाशों का भी रेप किया, लाशों के टुकड़े किए, लाशों के हिस्सों को पकाकर खा गया। एक वीडियो भी सामने आया जिसमें कोली ये दावा करते सुना जा सकता था कि उसने लाश के कौन-कौन से हिस्से खाए। कोली ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि किसी तांत्रिक ने कहा था कि इससे सेक्स पावर बढ़ती है। कोली का बयान मीडिया में भी घूमा, अखबारों की हेडलाइन लिखी गई, एक हिंदी अखबार में हेडलाइन छापी गई, CBI हिरासत में भी इंसान का मांस खाना चाहता है surendra koli। लेकिन ये बयान थे, बयान को सबूत या सपोर्ट चाहिए था। जो सबूत जुटाए जा रहे थे उन्हें आरोपियों से कैसे जोड़ा जा रहा था, सुनिए टीडी डोगरा को।
जब बोन्स मिल रहे हैं आपको पर्टिकुलर फैशन में, वो डिसआर्टिकुलेटेड है, और जो हमें सॉफ्ट टिश्यू भी मिल रहे थे उनका भी एक पैटर्न था। जैसे मैंने बताया ना, ब्रेस्ट टिश्यू अलग से कटा है, बटक्स के टिश्यू अलग से हमको मिलते थे उसमें पॉलीथीन के पैक में रख करके हुए, है ना। तो वो बिल्कुल ऑब्वियस था, कोई हमें पर्टिकुलरली बीइंग डॉक्टर, है ना, और ये भी हमें अंदाजा लग गया था कि ये इस, इसको इस काम को करने वाले आदमी ने पहले कुछ उसको जॉइंट वेंट्स कैसे रिमूव करते हैं वो मालूम है। और फिर पता चला कि जब बचपन में जो है वो उस कम्युनिटी को बिलोंग करता था जो लोग एनिमल्स की हाइट्स निकालते हैं।
तो उनके, उनको मालूम होता है कैसे डिसआर्टिकुलेट करना है लिम्स को। मान लीजिए नी जॉइंट है तो इसको कैसे सेपरेट करना उनको मालूम होता है वो लिगामेंट्स वगैरह के बारे में। तो लिगामेंट्स वगैरह तो आदमी के और जानवरों के एक ही तरह से है ना सारा कुछ, तो इसलिए उसको इस विधि का पता था कि भाई लिगामेंट्स को काट दो तो आपकी ये बोन फ्री हो जाएगी, है ना। ब्रेस्ट को काटना है तो यहाँ से लेके ऊपर से चाकू चला दो, ये तो कॉमन सेंस की बात है, बट उसको काटना है निकालना है तो ऐसे निकाल लो। तो सारी बोन्स डिसआर्टिकुलेटेड, सारे लिम्स डिसआर्टिकुलेटेड थे, सारी चेस्ट थोरेक्स एवरीथिंग डिसआर्टिकुलेटेड थे। तो वही वो शो करता था कि भाई इस व्यक्ति को कुछ नॉलेज है इसके बारे में, तभी तो वो फिर जब हमने कहा CBI वालों ने पूछा उसको, तो उसने फिर खुद ही कहा कि भाई मैं बचपन में ये एनिमल्स के जो चमड़ी वगैरह निकालने के एक पर्टिकुलर कम्युनिटी होती है ना जो उस काम को करती है।
चूंकि हड्डियों और अंग अलग-अलग मिले थे, इसलिए लाशों का एग्जैक्ट काउंट सामने नहीं आ पा रहा था। लेकिन फॉरेंसिक टीम की एक फाइंडिंग आई कि लगभग 19 लाशें थीं। बच्चों बड़ों की लगभग 19 लाशें बरामद हुई कुल। इसके साथ ही CBI की जांच में कुछ और एंगल्स लिए जाने थे, जैसे मानव अंगों का व्यापार, बच्चों का पॉर्न प्रोड्यूस करना, बच्चों की सप्लाई करना, और ये एंगल आए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की एक जांच में। इस मंत्रालय ने एक एक्सपर्ट कमेटी बनाकर जांच की। जांच के बाद कमेटी ने अनुशंसा की। तीसरा बिंदु यह था कि इतनी ज्यादा लाशें मिल चुकी हैं, इनमें और भी लोग शामिल हो सकते हैं। चूंकि हत्या का जरिया और हत्या के कारण स्पष्ट नहीं, इसलिए जांच का दायरा बढ़ाना चाहिए। जांच का दायरा बढ़ाया भी गया, लेकिन CBI को इन आरोपों को साबित करने के लिए एविडेंस नहीं मिला। जो भी बयान दिए गए थे वो CBI अधिकारियों, पुलिस अधिकारियों और मैजिस्ट्रेट के सामने दिए गए थे। इन बयानों को सबूतों से ट्रीट किया जाना था, लेकिन एकदम पक्के सबूत जो आरोपों को साबित कर दें वो सामने आ नहीं पा रहे थे। मान लीजिए कि हम कहें कि हमने कोई कत्ल किया या कोई और कहे कि उसने कोई कत्ल किया, तो उसको साबित भी करना पड़ेगा कोर्ट में और उसके लिए पक्का सबूत चाहिए होगा। तो ऐसा हो नहीं पा रहा था, लिहाजा पंढेर के खिलाफ केस कमजोर ही पड़ता गया, जबकि कोली केस में फंसता गया। सुनते हैं एक्सपर्ट से जो बता रहे हैं कि जांच करने वाली टीमों के सामने क्या दिक्कत आ रही थी।
जितने बच्चे लापता हुए थे उनके परिजन कहते हैं कि 19 बच्चे नहीं, यहाँ से तो कम से कम 70 से 80 बच्चे लापता हुए होंगे। लेकिन जब उसकी जांच कराई जाती है, जो फॉरेंसिक एक्सपर्ट आते हैं, उसमें जो हड्डियाँ मिलती हैं, जो धड़ के हिस्से मिलते हैं, जितने स्केलेटन मिले थे, उनको जब एक जगह करके, एक जगह इकट्ठा करके जब जांच की जाती है तो पता चलता है ये ज़्यादा से ज़्यादा 18 या 19 बच्चों के हो सकते हैं। लेकिन अब उसके बाद जब CBI की जांच शुरू होती है तो उसमें भी तमाम ये दावे किए जाते हैं कि हो सकता है इसमें ह्यूमन ट्रैफिकिंग का एंगल हो। तमाम मानव संसाधन विकास मंत्रालय, तमाम जो बाल मंत्रालय है, उन्होंने भी कहा कि इस केस पे भी जांच होनी चाहिए।
लेकिन चूंकि जो बच्चे लापता हुए थे, तमाम ये चीज़ें हैं, कोई एविडेंस नहीं मिलता है। इसकी वजह कई वजह थी। एक तो वजह सबसे बड़ी ये है कि जब surendra koli बताता है, चाहे वो एविडेंस चाहे वो बयान देता है मजिस्ट्रेट के सामने, तो कहता है कि हमने रात में बच्चों को, मतलब दिन में हमने उनको बहला फुसला के टॉफ़ी के बहाने हमने बुलाया, फिर रात में उनको डिस्पोज ऑफ किया। लेकिन जब वो बच्चों को बुलाया था किसी ने नहीं देखा। जब उनके कंकाल को, मतलब जो भी काट पीट के जो भी चीज़ें करता है, अगर वो फेंकता था, उसके बारे में किसी के पास कोई एविडेंस नहीं था, कोई कैमरा नहीं था। मतलब ये सबूत मिला ही नहीं कि surendra koli ने कब, कैसे, किसको बुलाया और कैसे मार के फेंका, मतलब कोई सबूत नहीं मिलते हैं। इसलिए लोगों ने यह भी दावा किया कहीं ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग का केस तो नहीं, लेकिन उससे रिलेटेड कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं मिली, क्योंकि एक्सपर्ट ये भी बताते हैं कि उस समय होता क्या है कि जब बच्चा अगर, अगर कोई मिसिंग होता है, कुछ भी होता है, तो कम से कम उसकी बॉडी को 24 घंटे के अंदर या ल-, लगातार कहीं ना कहीं उसे एक, अ, ऑप-, ऑपरेशन थिएटर में रखना पड़ेगा, लेकिन ऐसा कोई एविडेंस नहीं मिला। तो कुल मिलाकर के जो भी, चाहे Noida पुलिस की जांच हो चाहे CBI की, वो ऐसे किसी भी कंक्रीट एक फैसले पे या किसी इस, अ, एविडेंस पे नहीं पहुंच पाते हैं कि आखिर उन बच्चों के साथ हुआ क्या था। इसी वजह से आज surendra koli को, चाहे moninder singh pandher हो, और पंढेर के बारे में एक चीज़ और बता दें कि पंढेर ने जब जब ये घटनाएं हुई, जितने भी बच्चे मिसिंग हुए, उसकी जब डेट मैच कराई गई तो एक तो Noida पुलिस ने कभी एफआईआर कभी लिखी नहीं थी, क्योंकि कभी भी मिसिंग बच्चों की एफआईआर आज तक पूरे देश में कहीं भी नहीं लिखी जाती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा सबूत था पुलिस के सामने, मतलब, अ, सबूत नहीं था कि कैसे उसको हम मैच कराएं, तो डेट एग्जैक्ट, एग्जैक्ट नहीं थी। फिर पंढेर की जब जाँच की गई, उसकी लोकेशन की, उसके मोबाइल की, तो हमेशा वो विदेशों में मिला। उस टाइम पे वो Noida में वो निठारी जो डी फाइव कोठी है वहाँ पे मौजूद ही नहीं था।
CBI ने इस मामले में कुल 19 एफआईआर दर्ज की और 2 चार्जशीट फाइल की, एक मार्च 2007 में और एक अप्रैल 2007 में। दोनों चार्जशीट्स में CBI ने कोली पर आरोप लगाए थे, पंढेर पर चार्ज नहीं लगाए थे। तत्कालीन CBI प्रमुख अरुण कुमार ने कहा भी था कि पंढेर के खिलाफ कोई मजबूत केस बन नहीं रहा था, फिर भी कोर्ट मानी नहीं, दोनों पर केस चला, फैसले आने शुरू हुए। इसके बाद फरवरी 2009 में स्पेशल CBI कोर्ट ने रिम्पा हलदार की हत्या के लिए कोली को फांसी की सजा सुना दी। सितंबर 2009 में पंढेर को भी फांसी की सजा सुनाई गई, लेकिन इसी साल Allahabad High Court ने पंढेर की सजा पर रोक लगाई। इसके बाद कोली और पंढेर को स्पेशल CBI कोर्ट ने एक के बाद एक केस में सजा सुनाई। कुछ केसेस में CBI कोर्ट से मौत का परवाना भी जारी हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आखिरी मौके पर ऑर्डर पर स्टे लगाया। इस केस में आखिरी सजा सुनाई गई साल 2017 में, जब एक और केस में CBI कोर्ट ने दोनों आरोपियों को मौत की सजा सुना दी। और अब आया है आज का ये जजमेंट जो Allahabad High Court से आया। इस जजमेंट के सामने आने के बाद निठारी से विजुअल्स आए। कुछ पीड़ितों ने पंढेर की कोठी पर पत्थर चलाने शुरू कर दिए, फिर कुछ पीड़ित कैमरे पर आए, उन्होंने अपील की पंढेर कोली को जेल के अंदर ही रखा जाए और उन्हें फांसी दी जाए।
ऐसा उन्होंने कहा। सुनिए पीड़ित क्या-क्या कह रहे हैं।
कहना ये है इसको दोनों को फांसी जरूर दी जाए। ये दोनों बहुत दरिंदे बहुत हैं। योगी सरकार से, मोदी सरकार से मेरी यही प्रार्थना है कि इनको फांसी दी जाए। अगर फांसी नहीं इनको मिली तो ऐसे कानून तो कोई मानेगा नहीं। आई इंसान तो मारेगा और बाज कहेगा तो बरी तो हो ही जाएंगे। जब वो बरी हो गए तो हम भी हो जाएंगे। नहीं, इनको फांसी जरूर दी जाए, हमारी यही है उनसे प्रार्थना, और दोनों को फांसी जरूर चाहिए।
ये पीड़ित हैं। आज की तारीख से पहले तक इनके बच्चों के हत्यारे कोली पंढेर थे, अब वो नहीं है। तो इनके लिए हत्यारे कौन हैं, उनकी शिनाख्त कौन करेगा, कौन उन्हें पकड़ेगा, इन पीड़ितों को न्याय दिलाएगा कौन, कौन क्लोजर देगा? इन सवालों के साथ आज का शो यहीं पर हम कंक्लूड कर रहे हैं। आप अपना ख्याल रखिए, अब मिलेंगे कल।